So hello guys welcome to our channel और welcome back to our channel. तो हम लोग पढ़ रहे थे क्लासिफिकेशन ऑफ पाउडर्स और क्लासिफिकेशन ऑफ पाउडर्स में हम लोगों ने दो टॉपिक कवर कर लिए थे, based on particle size and based on uses. तो ये दोनों की अगर आपको वीडियो देखनी है तो वीडियो की लिंक इस तरफ आ रही होगी आई कार्ड में, तो आप जहाँ वहाँ जाके वहाँ से देख सकते हैं। मेरे ख्याल से आपको वो वाली वीडियो भी पहले देखनी चाहिए क्योंकि उस वीडियो में हम लोगों ने क्लासिफिकेशन किया है पाउडर का based on particle size and based on uses. इस वाली वीडियो में हम लोग की थर्ड पार्ट कवर करेंगे बेस्ड ऑन फिजिकल फॉर्म, ठीक है। तो बेस्ड ऑन फिजिकल फॉर्म देखते हैं, इंटरनल यूज़ हो चुके थे, सर्जिकल पाउडर्स, डेंटिफाई सब हो चुके थे। अब है और अब आते हैं हमारे based on external form, based on physical form. तो दोस्तों हम लोगों ने पढ़ लिया कि पाउडर्स को किस तरह से क्लासीफाई करते हैं। उनको क्लासीफाई करते हैं उनके पार्टिकल साइज से और उनके यूजेस से कि वो एक्सटर्नली यूज़ हो रहे हैं कि इंटरनली यूज़ हो रहे हैं। लेकिन ये वाले क्लासिफिकेशन में हम लोग पाउडर की फिजिकल फॉर्म में देखते हैं कि पाउडर किस फिजिकल फॉर्म में है, ठीक है। होते तो पाउडर सॉलिड ही है क्योंकि पाउडर तो सॉलिड ही होनी चाहिए, लेकिन हम लोग थोड़ा सा और एडवांस होते हैं और देखते हैं कि इसमें मेडिकामेंट्स कितनी हैं, है ना। तो उस हिसाब से जो पाउडर्स हैं जो फिजिकल फॉर्म में डिवाइडेड हैं वो टू टाइप्स में डिवाइडेड हैं। तो सबसे पहला है बल्क पाउडर और डिवाइडेड पाउडर। तो classification of based on physical form में दो टाइप में डिवाइडेड है, बल्क पाउडर और डिवाइडेड पाउडर। तो पढ़ते हैं कि इनका डेफिनेशन क्या है और इनका क्या मतलब है, डिवाइडेड और बल्क पाउडर का मतलब क्या है। तो दोस्तों बल्क पाउडर वो होता है जैसे कि एक पाउडर है उसमें कई सारी मेडिकामेंट्स है। उसमें मेडिकामेंट्स जैसे कि आप ये समझ लीजिए कि एक पाउडर है आपके पास, उसमें पैरासीटामोल भी है, उस पर एस्प्रिन भी है, उसमें कोई एंटी एमेटिक भी है, कई सारी ड्रग्स हैं, एक से ज़्यादा ड्रग है। तो उसे कहते हैं बल्क पाउडर क्योंकि वो बल्क है, मतलब कि ज़्यादा में है। तो उसमें पैरासीटामोल भी है और एस्प्रिन भी है और भी अलग दवाइयाँ हैं, है ना। तो ये क्या होता है, इनको ये सब दवाइयाँ एक साथ मिला दी जाती हैं और फैक्ट्री में इन सब को इनका पार्टिकल रिड्यूस करके इन्हें एक बॉटल या किसी कंटेनर में पैक कर दिया जाता है और वही डॉक्टर हमें प्रिस्क्राइब करता है। तो पढ़ते क्या है, this is a powder which contains a mixture of materials. Means mixture of materials मतलब कि बहुत सारे मटेरियल्स यूज़ करते हैं, एक से ज़्यादा। एक पॉइंट और ऐड कर देते हैं कि इसमें जो होते हैं इसमें मैनी मेडिकामेंट्स होते हैं, इसमें एक ही मेडिकामेंट नहीं होता है, इसमें ज़्यादा होते हैं और इसीलिए इसे कहते हैं बल्क पाउडर, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, मोर देन वन मेडिकामेंट्स होते हैं, ठीक है। और इसे यूज़ किस लिए करते हैं, it is intended for internal and external use. तो यहाँ पे ये बल्क पाउडर इंटरनल भी यूज़ हो सकता है, जैसे कि आपको कोई चोट लग गई, वाउंड लग गई, तो वहाँ पे भी आपको बल्क पाउडर लगा सकते हैं। उस बल्क पाउडर में क्या होगा, उसमें एंटीसेप्टिक भी होगा, एंटी माइक्रोबियल भी होगा, एंटी फंगल भी होगा, एंटी रेशियल भी होगा, सब चीज़ें होंगी। तो कहीं भी आपको चोट लग गई तो वो वहाँ पे बल्क पाउडर आपको लगा दिया जाएगा। इंटरनल यूज़ के लिए भी है, जैसे कि बहुत सारे पाउडर्स आते हैं, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन के या डायरिया के, तो उसमें कई सारी मेडिकामेंट्स होती हैं, है ना। तो वो हो गया आपका बल्क पाउडर। डिवाइडेड पाउडर में क्या है, बल्क पाउडर का ठीक उल्टा है। बल्क पाउडर में कई सारी मेडिकामेंट्स होती हैं, डिवाइडेड पाउडर में सिंगल मेडिकामेंट होती है, ठीक है। जैसे कि अगर आपको मैंने डिवाइडेड पाउडर दिया है ना, तो उसमें सिर्फ एक ही मेडिकामेंट होगी, वो या तो उसमें पैरासीटामोल होगी या उस पर एस्पिरिन होगी, दोनों एक साथ नहीं होगी। इसीलिए कहते हैं इसको डिवाइडेड पाउडर, कि उसको डिवाइड कर दिया कि ये एस्पिरिन वाला है, ये पैरासीटामोल वाला है, ये अलग वाला है, ये अलग वाला है, ठीक है। तो क्या है, it contains single dose of medicament, मतलब कि इसमें जो मेडिकामेंट होती है वो सिंगल डोज होती है, ठीक है। It is given separately for each medicament to the patient. अब दोस्तों देखिए कि मुझे किसी पेशेंट को पैरासीटामोल भी देनी है और उसके साथ उसको एंटीबायोटिक भी देनी है, है ना। तो मैं उसको दो पाउडर डिवाइड, वो डिवाइडेड पाउडर में दो पाउडर रिकमेंड करूँगा। पहले तो एक एंटी माइक्रोबियल वाला जिससे उसके माइक्रोबियल ग्रोथ बंद हो जाए, और दूसरा है एंटी फीवर, एंटी फीवर जैसे पैरासीटामोल, एस्पिरिन, ये हो गया। तो मुझे इसको दो पाउडर देने पड़ेंगे, एक में होगा मेरा एंटी माइक्रोबियल और दूसरे में होगा मेरा पैरासीटामोल। बल्क पाउडर में क्या है, बल्क पाउडर में मैं एक ही पाउडर दूंगा, उसमें ही दोनों में एंटी माइक्रोबियल भी होगा और पैरासीटामोल भी होगा। यही है डोज, मतलब कि यही है इन दोनों के बीच का बेसिक डिफरेंस, ठीक है। और क्या है, डोज एक्यूरेसी इज़ हाई, इसमें डोज एक्यूरेसी हाई होती है। इसका मतलब दोस्तों ये है कि मैंने आपको एक पाउडर दिया, उसमें पैरासीटामोल भी है और समझ लीजिए उस पर फिफ्टी परसेंट पैरासीटामोल है और फिफ्टी परसेंट एंटी माइक्रोबियल है, दोनों सेम है। लेकिन मुझे देना क्या था, मुझे सेवेंटी परसेंट पैरासीटामोल देना था और थर्टी परसेंट एंटी माइक्रोबियल देना था। तो ये जो हमारे पास हमें थर्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट देना है, ये डिवाइडेड पाउडर में पॉसिबल है, क्योंकि हम लोग उसको सेपरेटली दे रहे हैं। बल्क पाउडर में तो एक साथ है, उसमें फिफ्टी फिफ्टी है, उसमें हम लोग कुछ कर नहीं सकते। बल्क पाउडर में हम जो दे देंगे वो दे देगा, जितनी पैरासीटामोल है उसमें उतनी ही, हम लोग उसे कुछ चेंज नहीं कर सकते। लेकिन डिवाइडेड पाउडर में हम लोग उसे चेंज कर सकते हैं। तो इसलिए डिवाइडेड पाउडर में जो डोसेज एक्यूरेसी है कि मुझे कितनी पैरासीटामोल देनी है और कितनी एंटी माइक्रोबियल देनी है, ये आराम से मैं पता लगा सकता हूँ और उसको आराम से रिकमेंड कर सकता हूँ। बल्क पाउडर्स में ये सुविधा नहीं है, ठीक है। आप फिर पढ़ते हैं दोस्तों, अब हमारी हो गई क्लासिफिकेशन पूरी। तो क्लासिफिकेशन हम लोगों की पूरी हो गई है और इस क्लासिफिकेशन को याद करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्लासिफिकेशन बहुत बार पूछी जाती है। तो बहुत सारे क्लासिफिकेशन है, इंटरनल यूज़ में कंपाउंड, सिंपल और पाउडर्स यूज़ फॉर एक्सटर्नल में डस्टेन, सर्जिकल, डेंटिफाइजर्स, ये सब है। तो ये सबको इन पॉइंट वॉइस लिखा है और ये अगर आप एग्जाम लेंगे तो आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन तो हो गई, लेकिन अभी भी हमारे पाउडर्स ख़त्म नहीं हुए, क्योंकि कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पाउडर्स हैं जो बचे हुए हैं, है ना। और ये जो पाउडर्स हैं ये जी पैड या आपके पेपर में एक या दो नंबर पे तो पूछ ही लिए जाते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा कंटेंट नहीं है, लेकिन तब भी ये पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले टोटल छः पाउडर्स है, तो हम लोग इस वीडियो में तीन पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ये दोनों इसकी एक्सप्लेनेशन थोड़ी हैवी है। तो स्नफ्स, स्नफ्स क्या होते हैं? These powders are inhaled through nose. ये पाउडर्स जैसे कि अस्थमा पेशेंट ने देखा होगा तो वो जो अपने वो लगाते ना, तो यहाँ पे वो पाउडर है, ये कुछ पाउडर्स हैं जो जो पेशेंट होते हैं, मेनली अस्थमा के पेशेंट या कोई भी किसी की किसी की भी उनको नोज़ की प्रॉब्लम है, तो ये पाउडर्स वो लोग मतलब कि इनहेल कर लेते हैं और इनहेल करने से ही जो उनकी नेज़ल पाथवे है, मीन्स जो हमारी नोज़ है जहाँ से हम लोग की एयर लंग्स तक जाती है, वो पूरी पाथवे अगर ब्लॉक्ड होगी तो वो पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी और क्लियर हो जाएगी तो हम लोगों को जो सांस है वो पूरी आएगी और हम लोग पूरी तरीके से इनहेल और एक्सहेल कर पाएंगे, ठीक है। तो यही स्नफ्स का basic meaning. These powders are inhaled through nose, nose की तरह इनहेल करे जाते हैं। They help in clearing the nasal pathway, nasal pathway को क्लियर करने के लिए यूज़ करे जाते हैं ताकि हम लोग आराम से इनहेल और एक्सहेल कर लें, ठीक है। और फिर आते हैं इंसफ्लेशंस। इंसफ्लेशंस क्या होते हैं? These are very fine powders. ये दोस्तों बहुत ही फाइन पाउडर्स होते हैं। ये सबसे ज़्यादा कोई फाइन पाउडर्स होते हैं तो ये इंसफ्लेशंस होते हैं। इंसफ्लेशन स्नफ्स और डेलिक्वेशन पाउडर से भी ज़्यादा फाइन होते हैं, ठीक है। तो इंसफ्लेशन में क्या है कि ये बहुत ही फाइन पार्टिकल्स होते हैं and they are inserted into the body cavities. ये बॉडी कैविटीज़ में डाले जाते हैं। तो बॉडी कैविटीज़ क्या होती है? हमारी रेक्टम है, माउथ है, वेजाइनल है, यूरेथ्रा है, है ना। तो यहाँ पे ये पाउडर्स इंसर्ट किए जाते हैं through a device called insufflator. मतलब कि अगर बॉडी कैविटी में अगर आपको पाउडर डालना है तो आप हाथ से तो डालेंगे नहीं, आपको एक डिवाइस चाहिए और उस डिवाइस का नाम है इंसफ्लेटर। तो इंसफ्लेटर के थ्रू ये पाउडर बॉडी कैविटीज़ के अंदर डाले जाते हैं और वो अपनी मेडिकामेंट रिलीज़ करते हैं और अपना पर्टिकुलर फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी देते हैं, ठीक है। तो ये हो गई इंसफ्लेशंस। फिर आते हैं डेलिक्वेशन पाउडर। डेलिक्वेशन पाउडर क्या होते हैं? डेलिक्वेशन पाउडर दोस्तों वो होते हैं जो मॉइस्चर बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। आपने खुद देखा होगा कि अगर पाउडर को मैंने अगर खुले में रख दिया तो वो बहुत जल्दी मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेगा और वो अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी छोड़ देगा, है ना। तो डेलिक्वेशन पाउडर्स को वही कहते हैं कि powders absorb, these powder absorb moisture very quickly, बहुत ही जल्दी ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और अगर इन्होंने मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लिया तो इनकी जो फार्माकोलॉजिकल एक्शन है, जो उनकी एपीआई है, उसमें कुछ ना कुछ चेंज हो जाएगा और फिर ये पाउडर आपको फ़ायदा नहीं करेंगे, वो फिर बेकार हो जाएंगे। तो इस चीज़ को बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इन्हें रखते हैं closed in air tight container, मतलब कि इनको एयर टाइट कंटेनर में रखते हैं ताकि कोई भी अमाउंट ऑफ मॉइस्चर इसको ना लग पाए। कुछ कुछ पाउडर्स होते हैं उस पर लिखा होगा कि closed in cool and dark place and air tight container, तो हाँ ये इसी के लिए है कि कुछ कुछ पाउडर्स हैं अगर वो खुला छोड़ दिया, पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया खुला, तो वो तुरंत ख़राब हो जाएंगे और उनकी सारी फार्माकोलॉजिकल एक्शन छोड़ देंगे। तो यही होते हैं डेलिक्वेशन पाउडर, ठीक है दोस्तों। बाकी वाले तीन पाउडर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और अगर आपको ये वीडियो समझ में आई हो तो नेक्स्ट वीडियो भी हमारी प्लीज़ देखिए। Thank you.